कल बच्चों प्रभाविता के नियम के बारे में अध्ययन किया। आज दूसरा नियम पृथक्करण का नियम या युग्मकों की शुद्धता का नियम के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि प्रभाविता का नियम मेंडल के एक संकर संकरण के परिणामों पर आधारित है, वैसे ही पृथक्करण का नियम भी एक संकर संकरण के परिणामों पर ही आधारित है। इस नियम के अनुसार एफ वन पीढ़ी के संकर विषम युग्मजी से ये जैसे शुद्ध लंबे पादप लिए, ये शुद्ध बौने पादप, दोनों युग्म विकल्पी अलग अलग हो गए। अब इनका जब इनकी संकरण कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी प्राप्त होती है। तो सभी के अंदर इनकी जब प्रथम यानी इस यानी टी का स्मॉल टी के साथ कराते हैं तो ये संकर संतति प्राप्त हुआ था, विषम युग्मजी लंबे पादप प्राप्त हुए। ऐसे अब इसका दूसरे यानी कि टी के साथ करा देते हैं तो ये प्राप्त हो गया, ये भी संकर लंबे पादप हैं। ऐसे इसका इधर दोनों से करा देते हैं तो वो इनकी जैसे इसमें प्राप्त हुए वैसे इनकी इसमें प्राप्त हो जाते हैं। सभी इनकी एफ वन पी डी जो प्राप्त हुई इसमें विषम युग्मजी लंबे पादप, जिसे अपन कह सकते हैं संकर लंबे पादप भी कह सकते हैं, प्राप्त होते हैं। ये जो संकर लंबे जो पादप हैं अर्थात एफ वन पी डी है, तो इसमें ये बताया एफ वन पी डी के संकर या विषम युग्मजी से युग्मक बनते समय ये अपने पास में इनकी क्या हो गए, विषम युग्मजी पादप प्राप्त। इनसे युग्मक बनते समय ये जैसे नर युग्मक, ये जैसे मादा युग्मक, तो युग्मक बनते समय दोनों युग्म विकल्पी एक दूसरे से अलग होकर पृथक पृथक हो जाते हैं। दोनों युग्म विकल्पी एक दूसरे से पृथक पृथक हो जाते हैं और अलग होकर युग्मकों में चले जाते हैं। दोनों युग्म विकल्पी पृथक पृथक होकर अलग अलग युग्मकों में चले जाते हैं। तो ये मादा युग्मक और ये नर युग्मक। अब इनका पुनः क्रॉस कराते हैं तो इसका बड़ा टी ऊपर बड़ा टी, तो दोनों बड़े टी आ गए। इसका बड़ा टी तो इसका स्मॉल टी, तो ये इनकी संकर लंबे प्राप्त हो गए, ये शुद्ध लंबे थे। ऐसे इसका इनकी कैपिटल टी, इसका स्मॉल टी, तो संकर लंबे पादप प्राप्त हो गए। इसी प्रकार ये स्मॉल टी स्मॉल टी शुद्ध बौने पादप प्राप्त हो गए। इसका यदि अपन देखते हैं, ये इस पीढ़ी को कहते हैं एफ टू पीढ़ी, इस पीढ़ी को एफ टू पीढ़ी के नाम से जाना जाता है। तो पहले जो है इसके अंदर बौनापन जो है, बौने के जो लक्षण है वो दिखाई नहीं देते थे, और अब इसके अंदर यानी कि पृथक होने के बाद में ये लक्षण दिखाई देने लग जाते हैं। इसलिए इसे हम युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहते हैं। पहले इस युग्मक के लक्षण दिखाई नहीं देते थे, लेकिन यहाँ दिखाई देने लगे, इसलिए कहते हैं युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कह देते हैं।
अब इसका यदि देखते हैं लक्षण प्ररूप अनुपात, तो इसके अंदर एफ टू पी डी में तीन पादप तो ऐसे हैं जो लंबे हैं, वो चाहे शुद्ध हो या संकर हो, लेकिन कैसे हैं, बाहर से देखते हैं तो लंबे दिखाई देते हैं, तो तीन और एक पादप ऐसा जो बोना दिखाई देता है, तो लक्षण प्ररूप अनुपात हुआ तीन अनुपात एक। जीन प्ररूप अनुपात में जीनी संरचना को देखते हैं, तो जीनी संरचना में फर्स्ट में जैसे आपने लिया ये कॉलम तो बड़ा टी बड़ा टी यानी शुद्ध लंबे पादप प्राप्त। अब शुद्ध लंबे और कितने हैं पादप, केवल एक ही है, तो एक अनुपात। अब दूसरे कॉलम पर चले जाएंगे, संकर लंबे कितने हैं, एक दो, तो दो हैं तो दो लिख देंगे, और शुद्ध बोना एक तो एक, तो जीन प्ररूप अनुपात हो गया एक अनुपात दो अनुपात एक, अर्थात एक तो शुद्ध लंबा पादप है, दो संकर लंबे पादप हैं और एक शुद्ध बोना पादप है। इसलिए इस नियम को कहते हैं mendal का पृथक्करण का नियम या युग्मकों की शुद्धता का नियम। अब इसमें भी इनकी पृथक्करण के नियम के अंदर इनकी एक आता है अलग से, इसमें भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि बैक क्रॉस किसे कहते हैं, संकर पूर्व संकरण से आप क्या समझते हैं, संकर पूर्व संकरण से आप क्या समझते हैं। तो इसमें यह बताया गया है कि जो अभी आपने पढ़ा कि ये जो एफ वन पी डी जो प्राप्त होती है, इस एफ वन पी डी जो है इसका संकरण करवाएं, वो किसके साथ में करवाएं, इसका संकरण प्रभावी या अप्रभावी, दो जनक हैं, तो ये तो इनकी क्या हो गया प्रभावी लक्षण, एक प्रकार से बड़ा टी बड़ा टी प्रभावी और ये छोटा टी अप्रभावी स्मॉल। तो इसलिए अपन कहते हैं कि एफ वन जो पी डी जो अभी आपने पढ़ी उसका संकरण दोनों जनकों, दोनों जनक यानी कि या तो शुद्ध लंबा या शुद्ध बोना में से किसी एक के साथ कराया जाता है, तो इसे संकर पूर्व संकरण कहते हैं, बैक क्रॉस के नाम से जाना जाता है। अब ये इनकी बात इस पर डिपेंड करती है कि अपन किसके साथ कराएं, प्रभावी के साथ में या अप्रभावी के साथ में। तो इसके आधार पर भी इसे दो भागों में बांट दिया, इसे ए और बी के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो बैक क्रॉस दो प्रकार का हुआ, नंबर ए जिसे कहते हैं बाह्य संकरण, आउट क्रॉस, जिसे क्या कहते हैं, आउट क्रॉस के नाम से जानते हैं। तो इसमें क्या होगा, एफ वन पी डी जो है इस प्रकार के संकरण में एफ वन पी डी के जो पादप हैं, जो संकर लंबे या विषम युग्मजी लंबे पादप प्राप्त हुए थे, इनका संकरण प्रभावी जनक, प्रभावी जनक क्या होता है, शुद्ध लंबे पादप से करवाया जाता है, तो इसे बाह्य संकरण कहते हैं। तो जैसे एफ वन पी डी क्या थी अपने पास में अभी पढ़ा था, ये अपने विषम युग्मजी संकर लंबे पादप प्राप्त हुए थे, तो ये एफ वन पी डी थी। तो एफ वन पी इनको दोनों को अलग करते हैं तो कैपिटल टी स्मॉल टी, अब ये अलग अलग युग्मक हो गए। ऐसे इनकी अभी पढ़ा कि इसका संकरण एफ वन पी डी का जो संकरण है किसके करवाएं, प्रभावी जनक जो है उसके साथ में करा। तो प्रभावी लक्षण क्या हुआ? जैसे शुद्ध लंबे पादप, इसके साथ में करा दिया। तो इसका इनकी एक युग्मक क्या बन गया? टी, कैपिटल टी आ गया। तो इससे जब करवाते हैं तो ये तो अपने पास में आ गए इसके दोनों, ये तो आ गए इसके एफ वन पी डी के, और ये जो टी है इसका इससे संकरण करा दिया, तो ये हो गया शुद्ध लंबे पादप और ये संकर लंबे पादप। अब इसका इनकी जब अपन देखें तो लक्षण प्ररूप अनुपात कितना आया? सभी पादप कैसे हैं? लंबे हैं, तो 100% पौधे कैसे हैं? लंबे हैं। और जीन प्ररूप अनुपात यदि देखते हैं तो इसमें 50% पौधे तो ऐसे हैं जो शुद्ध लंबे हैं और 50% पौधे ऐसे हैं जो संकर लंबे हैं। अर्थात इसको काटते हैं तो कितना है? एक अनुपात एक, अर्थात एक अनुपात एक यानी कि शुद्ध लंबे पादप और संकर लंबे पादप प्राप्त होते हैं। इस प्रकार के संकरण को कहते हैं आउट क्रॉस, आउट क्रॉस के नाम से जाना जाता है। इसका दूसरा प्रकार जो है, दूसरा प्रकार उसको अपन बोलते हैं परीक्षण संकरण, टेस्ट क्रॉस। तो टेस्ट क्रॉस में क्या होगा? वो यानी एफ एन पी डी है, एफ एन पी डी का संकरण किससे कराएं? अप्रभावी जनक के साथ में। वहां प्रभावी के साथ में कराया था, यहाँ अप्रभावी के साथ में कराते हैं। तो ये प्रभावी के साथ कराया तो इस, इसका युग्मक क्या बन गया? स्मॉल टी, और ये एफ एन पी डी है, इसके इनकी ये कैपिटल और ये स्मॉल, इसका फिर कराते हैं। तो ये तो इनकी कौन सी होगी? एफ एन पी डी, और ये इनकी हो गया अपने पास में एक युग्मक कौन सा? अप्रभावी। तो इसके साथ कराएंगे तो इसका बड़ा टी, इसका छोटा टी, इसका छोटा टी, इसका छोटा टी, तो ये संकर लंबे पादप प्राप्त हो गए और ये शुद्ध बौने पादप प्राप्त हो गए। तो लक्षण प्ररूप अनुपात कितना हुआ? 50% जो पादप हैं वो तो लंबे हैं और 50% पादप बौने हैं, तो एक अनुपात एक आ गया। और जीन प्ररूप अनुपात देखते हैं तो 50% पौधे हैं वो तो कैसे हैं, जीन संरचना देखते हैं तो संकर लंबे पादप हैं, और 50% कैसे हैं, शुद्ध बौने हैं, तो वो एक अनुपात एक इन इसका आता है। तो इसे अपन कह देते हैं टेस्ट क्रॉस या परीक्षण संकरण। अर्थात बैक क्रॉस जो है दो प्रकार का हुआ, out cross and test cross.